हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल में। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो हमारा वुमेन्स एशिया कप का फाइनल मैच रहेगा इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच में। क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड अब प्लेयर्स रहेंगे, लाइक क्या को टीम बनकर आ सकते हो, क्योंकि जब पहले मैच हुआ तो कुछ प्लेयर चले थे, कुछ नहीं चले थे। स्मृति मंधाना का सबसे बड़ा सवाल है, आज उनको आपको अपनी टीम में रखना है, कैप्टन वाइस कैप्टन आना है या फिर लाइक इग्नोर करना है। तो सब चीज़ें करेंगे डिस्कस इस वीडियो में। तो I hope like आप वीडियो को पूरा आखिर तक देखोगे, क्योंकि जब आप आखिर तक वीडियो देखोगे ना तो ही आपको जो है लाइक सारी जो चीज़ें हैं वो समझ में आएंगी। जो अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की जो टीम है वो काफ़ी अच्छे से आप बना पाओगे। अदरवाइज़ फिर ना जो लोग वीडियो पुराने देखते काफ़ी कुछ मिस कर देते हैं। और रोज़ आप देख रहे हो कि किस लाइक लेवल का एनालिसिस अभी के लिए जा रहा है, कैसे अपने जो प्लेयर्स हैं वो चल रहे हैं, सारी चीज़ें लाइक डिस्कस कर रहे हैं। तो आखिर तक बस देखते रहना एंड पूरा ध्यान से सुनोगे तो डेफिनेटली आप अपने स्मॉल लीग ग्रैंड लीग जो है वो विन करने वाले हो। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को अगर आपने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया हो तो यार कर लो यार फटाफट से। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप बस स्टार्ट ही होने वाला है और काफ़ी अमेजिंग वीडियोस आपको देखने को मिलेगी, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो एंड बेल नोटिफिकेशन वाला जो बटन है उस पर भी प्रेस करना, ताकि आप जो कोई मैच की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। साथ ही साथ एक और आप काम कर सकते हो, वो क्या है, डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, जो लिंक दिया हुआ है ना Telegram Channel का, उस पर क्लिक करके आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पर आपके लिए काफ़ी सारी अपडेट्स है, टीम्स है और जो हम क्लीन स्वीप कर रहे हैं रोज़ वो आपके लिए वहाँ पर है। तो बिल्कुल भी मिस मत करना, फटाफट से जाके Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। अभी आते हैं अपने मैच के ऊपर। मैच की जो हम कहानी देखते हैं तो एक बजे रहेगा ये मैच और सिलेट इंटरनेशनल क्रिकेट ग्राउंड में जो मैच है वो खेला जाएगा। बाकी इतनी बड़ी ट्रॉफी है देख लो एशिया कप की। मेंस टीम तो हमारी ला नहीं पाई थी, वुमेंस टीम डेफिनेटली लेके आएगी आज। बाकी उसके बाद में बात करते हैं इस वेन्यू पर क्या कुछ हो चुका है। देखो थर्टी सेवन मैचेस हो चुके हैं इस ग्राउंड पर वुमेंस के टी ट्वेंटीज़ के, जिसमें से ट्वेंटी सेवन जीते बैटिंग फर्स्ट ने और मात्र दस मैचेस जीते बैटिंग सेकंड ने। और यहाँ पर ऐसा है भी कि लाइक जो पहले बैटिंग करती है ना टीम, वो ज़्यादा लाइक अच्छे एक मैं बोल सकता हूँ कि एक एडवांटेज में रहती है इधर से, ठीक है। वन ट्वेंटी सिक्स का यहाँ पर एवरेज स्कोर है, बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं बनता है। बात करते हैं स्कोरिंग पैटर्न की, वही है वन फिफ्टी से नीचे लाइक ट्वेंटी नाइन टाइम्स स्कोर है, वन फिफ्टी टू वन सिक्सटी नाइन है फाइव टाइम्स, one seventy two one eighty nine है टू टाइम्स एंड एक सौ नब्बे से ऊपर तो वही एक ही बार गया है आज तक। वो भी मैं सोच रहा हूँ चला कैसे गया आखिरकार। अब बात करते हैं देखो पिछले जो पांच मैच हो चुके हैं और जो डे एंड नाइट में जो मैचेस हुए हैं। अब वैसे तो लाइक अभी सुबह है नहीं मैच एक भी इस लाइक एशिया कप का या इस ग्राउंड पर आप समझ लो, बट अभी तक जो डे एंड नाइट वाले मैचेस रहे, और मेरा डे एंड नाइट से मतलब क्या है अपने हिसाब से लाइक जो अभी एक बजे और सुबह साढ़े नौ बजे मैचेस, साढ़े आठ बजे जो मैचेस होते थे ना उसके हिसाब से। तो थर्टीन ऑफ अक्टूबर को जो शाम को मैच हुआ था, मतलब एक बजे श्रीलंका और पाकिस्तान का, श्रीलंका एक रन से वो मैच जीत गई थी। और तुमने सेलिब्रेशन नहीं देखा श्रीलंका का, बड़ा ज़बरदस्त था, देखना जाकर कहीं पर अगर मिल जाए तो।
बाकी विकेट्स की जब हम बात करूँ तो देखो ओवरऑल जो विकेट्स है वो सीधी बात है स्पिनर्स के फेवर में जा रहा है पूरा का पूरा। उससे पहले जो मैच हुआ था इंडिया वर्सेस थाईलैंड का, और ये हुआ था सुबह के टाइम में मैच। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो थोड़ा पेसर्स को विकेट हालांकि मिल गए थे, और अभी थोड़ा ना पिच काफ़ी ज़्यादा एक यूज टू हो गई है क्योंकि काफ़ी सारे मैचेस लगातार हो चुके हैं और ये कोई भी ऐसी फ्रेश विकेट तो मिलेगी नहीं इंडिया और श्रीलंका को। तो पेसर्स पर भी थोड़ा ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा विकेट्स तो नहीं मिलेंगे बट हाँ हो सकता है कि एक दो विकेट यहाँ पर पेसर को मिल जाए, ठीक है। दोनों ही टीम का स्पिन डिपार्टमेंट काफ़ी अच्छा है तो डेफिनेटली स्पिनर ज़्यादा अच्छा करेंगे, बट पेसर्स एक तो विकेट निकाल कर जा सकते हैं, ज़्यादा की उम्मीद तो नहीं है। ओवरऑल आप यहाँ पर देखोगे तो भी आपको एक ही चीज़ दिखने को मिल जाएगी कि लाइक एक तो टारगेट चेज नहीं हो पा रहा है, डिफेंड हो रहा है टारगेट, और दूसरी बात स्पिनर्स काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। अब इस लाइक नाइट वाले मैचेस में देखोगे तो भी आपको एक ही चीज़ दिखेगी कि लाइक विकेट्स वगैरह जो है इधर से स्पिनर को मिल रहा है। पिछले पांचों मैचेस में यही कहानी है। देखो टेंथ ऑफ अक्टूबर वाला पिछले पांचों मैचेस में आपको सेम चीज़ देखने को मिलेगी, बट एक ही फैक्टर है कि पिच थोड़ा यूज टू हो गई है तो पेसर्स को एक दो विकेट मिल जाएंगे। बाकी इससे ज़्यादा कुछ है नहीं इन पिछले पांच मैचेस में। एंड वैसे भी लाइक ये बताने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि बांग्लादेश के पीछे स्पिन को तो मदद मिलनी मिलनी है। उन्होंने पिचेज ही ऐसी बनाई हुई है कि उनके जो स्पिनर है वो इतना अच्छा चलते हैं और इतने अच्छे विकेट्स वगैरह निकालते हैं। बात करते हैं देखो पिछले पांच मैच की टोटल आपको मैं समरी बता देता हूँ एक क्या है क्या नहीं है। तो पिछले पांच मैच में क्या हुआ है कि अट्ठाईस विकेट तो जो स्पिनर्स हैं उन्होंने फर्स्ट इनिंग में निकाले हैं, और जो सेकंड इनिंग में स्पिनर ने निकाले हैं विकेट वो है अठारह विकेट, तो मतलब फर्स्ट इनिंग के स्पिनर थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में पेसर्स की बात करो तो भाई उनके तो दोनों इनिंग में लाइक इधर से पाँच पाँच विकेट है, उससे ज़्यादा उन्होंने विकेट्स निकाले भी नहीं है। तुम समझ रहे हो पाँच मैच में मात्र दस विकेट है लाइक इधर से पेसर्स के, तो कुछ ज़्यादा ही कहानी ख़राब है उनके इस ग्राउंड पर। बाकी स्पिनर्स आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे। बात करते हैं पिछले सॉरी पिछले नहीं, अब प्लेइंग इलेवन पर आ जाते हैं, क्या कुछ प्लेइंग इलेवन रहेगी लाइक इधर से टीम की। तो प्लेइंग इलेवन की जो हम बात करते हैं तो इधर से फिर शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना आपको ओपन करते दिख सकते हैं। हालांकि स्मृति मंधाना की जो फॉर्म है ना वो पूरे ही एशिया कप में काफ़ी ज़्यादा ख़राब रही है। सिर्फ एक मैच ऐसा दिखा है जिसमें कि स्मृति मंधाना ने रन बनाए हैं, ठीक है, वो भी कोई ज़्यादा बहुत एक बड़ी टीम के अगेंस्ट में नहीं बनाए, तो सिर्फ एक वही चीज़ है, एक मैच में रन बनाए, उसके अलावा सब मैचेस में फ्लॉप है मंधाना। बाकी उसके बाद में जेमिमा रोड्रिग्यूज ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बनेगी आज के लिए। उसके बाद में हरमनप्रीत कौर जो थोड़ी अपनी बैटिंग पोजीशन के ऊपर वापस आ गई है क्योंकि फाइनल मैच है। उसके बाद में ऋचा घोष, दीप्ति शर्मा, पूजा वस्त्राकर, एक तो दो ही पेसर्स है अगर आप टीम में देखोगे तो इंडिया के, एक तो रेणुका सिंह है और एक इधर से पूजा वस्त्राकर है। किसी भी एक को अगर रखना चाहो तो आप रखकर चल सकते हो टीम में, अगर मैनेज कर पाओ तो रख लेना। Pooja Vastrakar, Sneh Rana, Radha Yadav, Renuka Singh and then Rajeshwari Gayakwad. तो ये जो है आपको एक प्लेइंग इलेवन देखने को मिल जाएगी। इसके साथ में कोई भी I don't think so कि छेड़छाड़ जो इधर से होने वाली है, क्योंकि ऐसा लाइक कोई भी रीज़न नहीं बनता है कि प्लेयर को बाहर किया जाए, एक्सेप्ट राधा यादव, इनकी जगह पर हो सकता है दयालन हेमलता को लाया जाए, बट राधा यादव का जो रिकॉर्ड है ना अगेंस्ट श्रीलंका वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो इस वजह से हो सकता है इनको भी लाइक एक उसी पॉइंट के ऊपर खिलाया जाए। बात करते हैं श्रीलंका की तरफ। और हाँ, एक और इम्पोर्टेंट चीज़ कि जिसको भी नहीं पता है कि कौन सा बॉलर कैसे बॉलिंग करता है, तो भाई यहाँ पर मैंने जो है लिखा हुआ है।
उसके बाद हम बात करते हैं श्रीलंका की तरफ से। तो श्रीलंका ने पिछले मैच में क्या प्लेइंग इलेवन खिलाई थी, तो उनकी तरफ से चमारी अटापटू, अनुष्का संजीवनी जो है ओपन कर रहे हैं, और चमारी अटापटू का भी उतना अच्छा पूरा एशिया कप एक रहा नहीं है, ना बैटिंग से ना बॉलिंग से। संजीवनी थोड़ा बहुत ठीक है, डिसेंट दिखी है अभी तक। उसके बाद में हर्षिता मदावी है, नीलाक्षी डे सिल्वा, हसीनी परेरा, इनका थोड़ा बैटिंग ऑर्डर आपको ऊपर देखने को मिल सकता है। उसके बाद में उषाडी राणा सिंह है, कविशा दिलहारी, मालशा शेहानी, सुगंधिका कुमारी, इनोका राणावीरा और अचीनी कुलसूरिया। एक तो इनकी टीम अभी देखकर लगता है कि इन्होंने ना लाइक पांच बैट्समैन और छः पूरे एकदम प्रॉपर बॉलर्स के साथ में खेल रहे हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे दिलहारी, राणा सिंह, शेहानी हो गए, कुमारी हो गए, राणा वीरा और उसके बाद में अचीनी कुलसूरिया, तो सारे के सारे ने एकदम लाइक जो है एक बॉलर्स ही नज़र आते हैं इधर से। उसके अलावा कुछ ज़्यादा मेरे को दिख नहीं रहा है, तो काफ़ी कमज़ोर है अभी के लिए श्रीलंका की आप टीम मान सकते हो। हालांकि फाइनल में ज़रूर पहुँचे, बट वो लास्ट मैच एक रन से जीत कर, अदरवाइज़ पाकिस्तान हो सकते थे लाइक इनकी जगह पर। एंड इनका जिनको भी नहीं पता है तो आप देख लेना, left hand batsman, left arm orthodox Inoka Ranaweera left arm orthodox डालती है। कुलसूरिया जो है वो राइट आर्म मीडियम है। इनकी टीम में भी सिर्फ दो ही पेसर्स है, एक तो राणा सिंह है और एक इधर से अचीनी कुलसूरिया, ठीक है, दो ही पेसर्स है और एक मदावी है, चमारी अटापटू है, बट अटापटू से उतनी उम्मीद अभी के लिए तो ना रखो तो ठीक है। मेन लाइक मेन जो बॉलर्स है ना उन्हीं के ऊपर ज़्यादा फोकस रखना। बाकी इंडिया की बात करूँ तो तानिया भाटिया, शविनी मेघना, दयालान हेमलता, केपी नवगिरे, मेघना सिंह और इधर से सिमरन दिल बहादुर, तो ये जो है इंडिया के बेंच प्लेयर्स में आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में जब बात करते हैं श्रीलंका के बेंच प्लेयर, तो नाम लेना थोड़ा सा मुश्किल है, तो आप लाइक देख लेना, पढ़ लेना आराम से अगर आप पढ़ पाओ तो। बाकी पहला वाला नाम तो छोड़ो, कोशानी है। उसके बाद में जो कि wicket keeper right hand batsman है, मौका मिलने के चांसेस एकदम निल है। बाकी मधुशिका मेथा नंदा है और जो कि राइट आर्म ऑफ ब्रेक डालती है। रश्मि डी सिल्वा है, right hand batsman, right arm medium. Tharika Sewwandi है जो कि लेफ्ट आर्म मीडियम जो डालती हुई आपको दिख जाती है। तो ये कुछ प्लेइंग इलेवन एंड जो बेंच प्लेयर्स हैं टीम्स के वो रहने वाले। चेंजेस की उम्मीद बहुत ज़्यादा कम है और इन चार में से तो मेरे को बिल्कुल नहीं लगता कि श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन में लाइक इधर से कोई भी आने वाला है। अब बात करते हैं इस वेन्यू पर क्या कुछ कहानी है। तो इस वेन्यू की जब हम बात करूं तो ये आप पीछे मैचेस देख सकते हो जो कि इस ग्राउंड पर इस एशिया कप में इन दोनों ही टीम्स ने खेले हैं। चार चार मैचेस खेले इस ग्राउंड पर इस एशिया कप में दोनों टीम्स ने, जिसमें से तीन उन्होंने विन किए हैं, एक मैच वो हारे हैं। ये हारे थे अगेंस्ट पाकिस्तान, ये भी हारे थे अगेंस्ट पाकिस्तान, बट इनका बदला जो था वो काफ़ी एक मैं बोलूँगा ना कि मारा उस टाइम पर जब सबसे ज़्यादा दर्द हुआ। उसके बाद में run rate score and run rate जो कंसीड है वो अवेलेबल नहीं है। पिछले चार मैच की इंडिया की जब बात करते हैं तो आपको एक दो नाम जो वो बड़े कॉमन दिखाई देंगे। सबसे पहले सबसे लास्ट मैच से बात करते हैं। सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को जो मैच हुआ था इस ग्राउंड पर जो कि इंडिया पाकिस्तान का था। अब चलो मंदाना ने उस मैच में सत्रह बनाए थे, बाकी बैट्समैन ज़्यादा कोई चला नहीं था इस मैच में। विकेट्स की जब मैं बात करूँ, दो विकेट तो वस्त्राकर के थे और तीन विकेट इधर से दीप्ति शर्मा के थे। एक एक विकेट वाली बात नहीं कर रहा हूँ, वो काफ़ी सारे प्लेयर्स ने लाइक लिए थे। इधर से देखोगे दीप्ति शर्मा तीन विकेट, ठीक है, चाहे आप दीप्ति शर्मा के मैं बोलूँगा इस वेन्यू पर ना विकेट से गिनते चलो चाहे।
एट्थ ऑफ अक्टूबर को मैच हुआ, दो विकेट दीप्ति शर्मा के, दो विकेट इधर से शेफाली वर्मा को भी मिल गए थे। उसके बाद में बात करूँ तो शेफाली वर्मा ने उस मैच में 55 बनाए, मंधाना ने बनाए 47, रोड्रिग्यूज ने बनाए थे 35 रन, ठीक है। उसके बाद में टेंथ ऑफ अक्टूबर को मैच हुआ, शविनी मेघना, इस मैच में लाइक 40 का टारगेट था तो इधर से लाइक वस्त्राकर और मेघना ने लाइक चेज डाउन कर दिया था। विकेट्स किसके थे? तीन विकेट स्नेह राणा के, दो विकेट इधर से दीप्ति शर्मा के, दो विकेट इधर से राजेश्वरी गायकवाड़ के। दीप्ति शर्मा, दीप्ति शर्मा, दीप्ति शर्मा, विकेट्स की झड़ी लगा रखी है इन बॉलर ने। उसके बाद में बात करें थर्टीन ऑफ अक्टूबर को जो मैच हुआ इंडिया और थाईलैंड का सेमीफाइनल वन जो हुआ था, शेफाली वर्मा आपको वापस से लाइक इधर से रन्स बनाती हुई दिख जाती है, जेमिमा रोड्रिग्यूज आपको 27 रन्स के साथ में देखने को मिलती है। एंड फाइनली हरमनप्रीत कौर की तरफ से भी कुछ रन, 36 रन उनकी तरफ से आते हैं, बट विकेट किसके थे? दो विकेट गायकवाड़ के थे और तीन विकेट इधर से दीप्ति शर्मा के थे। तो आपके लिए देखो तीन चार कॉमन प्लेयर शॉर्टलिस्ट में कर देता हूँ इस वेन्यू के हिसाब से कौन कौन से। पहला नाम आता है दीप्ति शर्मा का, सेकंड नाम आता है शेफाली वर्मा का, थर्ड नाम आता है राजेश्वरी गायकवाड़ का, और चौथा नाम आप लाइक इंक्लूड कर सकते हो स्नेह राणा वगैरह को, आप जिनको भी इंक्लूड करना चाहो। तो ये कुछ आपके लिए लाइक इस वेन्यू से प्लेयर निकल कर आ जाते हैं जो काफ़ी कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं, स्पेशली दीप्ति शर्मा, ठीक है। As a captain vice captain simple choice बनेगी आपके लिए। बात करते हैं श्रीलंका की, तो श्रीलंका की तरफ से क्या कहानी है उनके पिछले चार मैचेस की, वो भी एक बार देख लेते हैं। इधर भी ऐसे एक दो प्लेयर्स है कॉमन जो आप लाइक टीम में इधर से रखकर चल सकते हो। सबसे पहले इनके भी सबसे लास्ट मैच की बात करते हैं, एट्थ ऑफ अक्टूबर को जो मैच हुआ था श्रीलंका वर्सेस मलेशिया, लाइक काफ़ी कमज़ोर टीम थी ऑब्वियसली मलेशिया, 33 पर ऑल आउट कर दिया था। अटापट्टू की तरफ से 21 रन थे, नीलाक्षी डे सिल्वा की तरफ से भी 21 रन देखने को मिले थे। इस मैच में शेहानी ने चार विकेट लिए थे दो रन देकर, इनोका राणावीरा के दो विकेट थे और सुगंधिका कुमारी जो है उनके दो विकेट आपको देखने को मिल जाते हैं। अब मैच हुआ टेंथ ऑफ अक्टूबर को श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच में, ये थोड़ा सा डकवर्थ लुईस की वजह से श्रीलंका जीत गई इस मैच को। रन जो आए थे वो नीलाक्षी डी सिल्वा की तरफ से 28 रन थे और जो हर्षिता माधवी थी उनकी तरफ से 18 रन, चार विकेट इधर से राणा वीरा ने पिक किए, देख सकते हो इनोका राणा वीरा। उसके बाद में इलेवंथ ऑफ अक्टूबर को मैच था श्रीलंका वर्सेस पाकिस्तान, अटापट्टू ने बनाए 41 रन, हसीनी परेरा ने बनाए 18 रन एंड दो विकेट थे कविशा दिलहारी के, बाकी एक एक विकेट लाइक राणा सिंह, राणा वीरा इन सब का था ही। उसके बाद में बात करते हैं और थर्टीन ऑफ अक्टूबर को मैच हुआ जिसमें हर्षिता मदावी जो है वो 35 रन के साथ में दिखे, अनुष्का संजीवनी ने बनाए 26 रन एंड इधर से राणा वीरा ने भी जो है दो विकेट निकाले। तो बाकी जो एक एक विकेट है ना और इन चारों मैचेस में ही वो राणा सिंह वगैरह की तरफ से भी आपको देखने को जो मिल जाता है। सो काफ़ी एक कॉमन, दो कॉमन पिक्स आपके लिए निकल कर आती है, एक तो हर्षिता मदावी, एक हसीनी परेरा, और किसी ना किसी पॉइंट ऑफ टाइम पर लाइक इन दोनों प्लेयर्स ने कहीं ना कहीं थोड़े बहुत जो रन है वो बनाए हैं। तो मदावी और हसीनी परेरा। उसके बाद में आपके लिए एक बड़ी ही कॉमन जो आपको चारों मैच में नाम देखने को मिलता है वो है इधर से राणा वीरा का। और डेफिनेटली राणा वीरा को अगर आप चाहो तो ग्रैंड लीग में as a captain vice captain थोड़ा अलग हटके जाने के लिए बिल्कुल आप जो ट्राई करके चल सकते हो। तो ये तो कुछ हो गए श्रीलंका की तरफ से जो प्लेयर्स निकल कर आते हैं। अब बात करते हैं हमारे लाइक हेड टू हेड की, कि हेड टू हेड में क्या कुछ कहानी रहती है, लाइक कौन से प्लेयर्स है कौन से नहीं है।
तो हेड टू हेड में बाईस मैचेस वैसे हो चुके हैं एंड डेफिनेटली इंडिया का पलड़ा जो है वो काफ़ी ज़्यादा भारी है। इंडिया बाईस में से सोलह मैचेस जीती है, चार हारी है, दो मैच ऐसे जो नो रिजल्ट अबंडन रहे हैं। बात करते हैं नेक्स्ट हमारे हेड टू हेड लीडर्स की कि हेड टू हेड में कौन परफॉर्म करता है कौन नहीं करता है। वेन्यू पर तो आपने देख लिया कि प्लेयर जो हमारे लिए शॉर्टलिस्ट हुए, ठीक है। अब आते हैं अपने लाइक हेड टू हेड के लीडर्स बैटिंग के ऊपर कि बैटिंग में क्या कुछ कहानी है। तो चमारी अटापट्टू सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है अगेंस्ट इंडिया, बीस मैच में 489 रन बना चुके हैं एंड एवरेज जो है वो 25.74 का है, जो कि काफ़ी ठीक ठाक सा है, डेफिनेटली लेने लायक प्लेयर तो है, ठीक है। उसके बाद में इधर से हरमनप्रीत कौर है जो 14 इनिंग्स में थ्री ट्वेंटी फाइव रन बना चुकी है, 63 का हाईएस्ट है, एवरेज काफ़ी ज़्यादा है 29.55 का, बट उससे भी ज़्यादा अच्छा एवरेज है जेमिमा रोड्रिग्यूज का, आठ मैचेस 278 रन 57 का हाईएस्ट है, मतलब ऐसा भी नहीं है कि सेंचुरी वेंचुरी मारी है कोई, आ, मतलब थोड़े थोड़े रन्स हर बार बनाए हैं। और एवरेज कितने का है 55.60 का। और आपको मैं एक और चीज़ बता दूं कि ऐसा भी नहीं है कि आठ में से चार बार या छः बार नोट आउट रही है, आठ में से सिर्फ ये दो बार ही नोट आउट रही है, तो एवरेज बड़ा ही जस्टिफाइड है 55.60 का एवरेज। डेफिनेटली आपके लिए लेने लायक प्लेयर बनेगी, अच्छी फॉर्म में भी रही है पूरे ही एशिया कप में। आप अगर कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आप इनको करना चाहो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में या फिर मिनी ग्रैंड लीग की टीम में, तो भाई बिल्कुल आप कर सकते हो, आपके पास में बहुत बढ़िया और बहुत ज़्यादा डिफरेंशियल ऑप्शन है। उसके बाद में स्मृति मंधाना पंद्रह मैच में मात्र 216 रन है स्मृति मंधाना के बैट से अगेंस्ट श्रीलंका, 43 का उनका हाईएस्ट और एवरेज है 15.43 का, ठीक है। एक तो हेड टू हेड बेकार, एक ऊपर से फॉर्म खराब इस वेन्यू पर, तो कहीं ना कहीं स्मृति मंधाना अगर आप इग्नोर करना चाहो, अगर आप ये रिस्क लेना चाहो कि भाई हटा देते टीम से, तो आई थिंक वो रिस्क आप ले सकते हो। तो ये तो हमारे रहेंगे कुछ हेड टू हेड में बैटिंग लीडर्स। उसके बाद में नेक्स्ट निकल कर आते हैं कि बॉलिंग में किसने कमाल किया है। बॉलिंग में सबसे ज़्यादा जो कमाल किया है वो किसने किया है, वो है राधा यादव। राधा यादव ने नौ मैचेस में 14 विकेट्स निकाले हुए हैं अगेंस्ट श्रीलंका, 13.07 का एवरेज और 12.36 का स्ट्राइक रेट, मतलब एवरेज और स्ट्राइक रेट भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। विकेट्स तो मैं बोलूँगा नौ मैच में चौदह विकेट तो डेफिनेटली बहुत बढ़िया ही देखने को मिलती है। उसके बाद में इनोका राणावीरा आती है जिनके नौ मैच में तेरह विकेट्स है एंड उसके बाद में राणा सिंह है बारह मैच में बारह विकेट्स के साथ में। देन इधर से दीप्ति शर्मा है बारह मैच में ग्यारह विकेट। हालांकि इनका रिकॉर्ड थोड़ा सा ऐसा है कि फिफ्टी फिफ्टी है, बट डेफिनेटली अच्छी फॉर्म में चल रही है तो मिस तो बिल्कुल नहीं कर सकते हो दीप्ति शर्मा को भी। चमारी अटापट्टू बारह मैच में आठ विकेट और हरमनप्रीत कौर आठ मैच में छः विकेट्स के साथ में। दोनों ही कप्तान का लाइक जो बॉलिंग से जो रिकॉर्ड है ना वो उतना कुछ खास रहा नहीं है, बट ये चारों आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनेंगे। स्पेशली मैं बोल सकता हूँ कि राधा यादव और राणा वीरा और उसके साथ में दीप्ति शर्मा, उनकी फॉर्म की वजह से। राणा सिंह का ऐसा है कि अगर टीम में ले पाओ तो ले लेना, अगर ना ले पाओ तो काम चल जाएगा।
ठीक है, इसकी कुछ कहानी रही है ऐसी। अब आते हैं निकल कर हमारे बॉलिंग में से थोड़ा सा आगे जब आते हैं तो बॉलिंग से निकल कर आए तो आ जाते हैं प्लेयर बैटल्स के ऊपर कि प्लेयर बैटल क्या कुछ है कैसे नहीं है। तो सबसे पहले श्रीलंका वाले की बात कर लेते हैं। अनुष्का संजीवनी है जो अगेंस्ट राधा यादव आठ बॉल में दो बार आउट हो चुकी है, तो कहीं ना कहीं राधा यादव के अगेंस्ट में थोड़ा सा खतरा जरूर बनेगा अनुष्का संजीवनी को। उसके बाद में हर्षिता मदावी है जो अगेंस्ट राधा यादव नौ बॉल में तीन रन देकर दो बार आउट हो चुकी है। एंड उसके बाद नीलाक्षी डी सिल्वा है जो अगेंस्ट वस्त्राकर उनको नहीं झेल पाती है, तेरह बॉल में दो बार अपनी जो विकेट है वो दे चुकी है। एंड इधर से चमारी अटापटू जो कि अगेंस्ट राधा यादव तीस बॉल में सैंतालीस रन और दो बार विकेट, मतलब चमारी अटापटू वो उतनी दिक्कत नहीं है, जहाँ ये दोनों जल्दी आउट हो रही है वहाँ पर जो चमारी अटापटू वो राधा यादव को रन ही मार रही है, बट दो बार आउट भी हुई है, बट डेढ़ सौ के स्ट्राइक रेट से, डेढ़ सौ से भी ऊपर के स्ट्राइक रेट से रन मारे उन्होंने। बात कीजिए इंडिया की तरफ से सिर्फ दो ही प्लेयर बैटल है, शेफाली वर्मा अगेंस्ट राणा सिंघे चौदह बॉल बाईस रन दो बार विकेट, और स्मृति मंधाना भी अगेंस्ट राणा सिंघे सत्रह बॉल दो विकेट। तो राणा सिंघे कहीं ना कहीं जो ओपनर्स है आज के लिए भी उन दोनों ओपनर्स में से किसी एक को ले जा सकते हैं, और जैसी फॉर्म चल रही है ऐसा लगता है कि मंदाना को ही लाइक जल्दी आउट कर सकते हैं ये। तो ये तो रहेंगे कुछ लाइक कहानी। एंड काफ़ी लोग बोलते हैं कि भाई साइड में हो जाया करो, प्लेइंग इलेवन आने के बाद में देखने पड़ते हैं स्टैट्स, तो डेफिनेटली आप लाइक इधर से देख सकते हो। एंड अगर देखना चाहो तो ये वाले भी देख लो, ठीक है, ये लो <laughs> नहीं चलो तो अब आ जाते हैं नेक्स्ट निकल कर। नेक्स्ट जो हम बात करते हैं तो आज के जो कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे, तो कैप्टन वाइस कैप्टन में क्या कुछ कहानी है। इंडिया की तरफ से तीन ऑप्शन है, श्रीलंका की तरफ से एकमात्र ऑप्शन वैसे तो अभी के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन का है जो कि चमारी अटापटू है, क्योंकि बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों काफ़ी ठीक कर लेती है ये। एक और ऑप्शन है थोड़ा सा रिस्की है श्रीलंका की तरफ से अगर आप जाना चाहो तो, जिनका नाम है इनोका राणावीरा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट रही है वो भी दीप्ति शर्मा की तरह विकेट्स वगैरह इस ग्राउंड पर निकालने में, तो डेफिनेटली अगर उनको आप ट्राई करना चाहो एज अ वाइस कैप्टन के लिए तो कर सकते हो कहीं ना कहीं। आज के भी लाइक चांसेस है कि एक से दो विकेट वो निकाल सकती है। बात करते हैं इंडिया की तरफ से जो सबसे ज़्यादा सेफ चॉइस है, शेफाली वर्मा तक इस लाइक एशिया कप में बहुत बढ़िया क्या है और बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से, ठीक है। हालांकि इस मैच में हो सकता है कि बॉलिंग उतनी ना मिले या मिल भी जाए कि अगर दूसरे बॉलर्स को मार पड़े तो शेफाली वर्मा से भी एक दो ओवर डलवा लिए जाए, तो वैसे कुछ कहानी है। बट ऐसा है कि अभी जब ये एक दो ओवर डालने आती है ना तो साथ में विकेट ले जाती है। अब वो कैसे मिलता है कैसे नहीं, क्योंकि एक प्रॉपर बॉलर तो नहीं है, बट हाँ विकेट मिल रहा है एंड थोड़ी अच्छी फॉर्म में है, तो डेफिनेटली अगर आप ट्राई करना चाहो तो as a captain vice captain के साथ में जा सकते हो। बैटिंग से भी काफ़ी अच्छे रन सभी के लिए बना रही है। उसके बाद हम बात करते हैं Deepti Sharma evergreen as a captain vice captain इस एशिया कप में, और इस मैच में सबसे ज़्यादा सेफ जो कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन है ना वो दीप्ति शर्मा का है। इधर से हर मैच में विकेट्स आए हैं क्योंकि इनके तरफ से। उसके बाद में थोड़ा सा रिस्क है वो, बट हरमनप्रीत कौर भी आपके लिए एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन इस मैच में बन सकती है।
तो ये तो रहेंगे आज के लिए कुछ कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस। अब आ जाते हैं आज की जो हमारी टीम रह सकती है। तो टीम से पर आने से पहले आप ये बता सकते हो कि आज का जो एक हाईएस्ट स्कोर रहेगा इंडिविजुअल प्लेयर का, आज का जो हाईएस्ट स्कोर रहेगा वो कितना रहने वाला है, ठीक है। आपको ये नहीं बताना है कौन बनाएगा, लाइक आपको सिर्फ ये बताना है कि कितने बनाएगा। सबसे जो हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर रहेगा वो कितना रहेगा, साठ, सत्तर, बीस, तीस, पचास, कितना रहने वाला है, ठीक है। तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना। बाकी मल्टीपल आईडीज़ यूज़ मत करना, अदरवाइज आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। कमेंट को जब तक मैं विनर डिक्लेयर ना करूँ तब तक आपको एडिट नहीं करना है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान में ज़रूर रखना, ठीक है। उसके अलावा जो विनर्स वगैरह है वो आएंगे इंस्टाग्राम के ऊपर, तो फॉलो जरूर कर लेना जाकर, at the rate teams for in Instagram का यूज़र नेम है, तो मिस बिल्कुल मत करना, ठीक है। इंस्टाग्राम पर जाकर सर्च करना, किसी फेक पर मत पहुंच जाना। रियल पता करने का तरीका बताता हूँ, थर्टीन पॉइंट वन के या थर्टीन पॉइंट टू के फॉलोअर्स है तो वही जाके आपको फॉलो करना है। बात करते हैं अभी अपनी टीम की कि टीम क्या कुछ आज के लिए जो है रह सकती है। अब टीम की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास में अनुष्का संजीवनी है, उसके बाद में हरमनप्रीत कौर, जेमिमा रोड्रिगेज, शेफाली वर्मा को मैंने पिक किया है। अब आप देख सकते हो मैंने मंधाना को मिस किया है। अगर आप चाहो ना स्मृति मंधाना को लेना तो आप हरमनप्रीत कौर की जगह पर लेकर जो है उनको जा सकते हो। बात की जाए ऑलराउंडर सेक्शन की, अट्टापट्टू है, दीप्ति शर्मा, यहाँ से थोड़ा एक डिफरेंशियल किया हूँ मैं कविशा दिलहारी के साथ में, क्योंकि इनको भी आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। हालांकि इतने उन्होंने बहुत ज़्यादा विकेट्स नहीं निकाले, बट वो जो एक एक विकेट वाला जो एक है ना, लाइक एक एक विकेट निकालते हुए चलना, तो वो इन्होंने काफ़ी सही से किया इस एशिया कप में। उसके बाद वो बॉलिंग सेक्शन में राणा वीरा है, गायकवाड़ है, राधा यादव, स्नेह राणा। अब मैंने पेसर को नहीं रखा है क्योंकि बहुत ज़्यादा विकेट पेसर्स को नहीं मिल रहे हैं, मैंने ना थोड़ा सा रिस्क लिया। राधा यादव जिन्होंने अभी तक परफॉर्म नहीं किया है, बट उनका हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो मैं थोड़ा सा लाइक एक रिस्क लेकर चल रहा हूँ अगेंस्ट श्रीलंका और राधा यादव के ऊपर। बट अगर आप लेना चाहो ना, सेफ जाना चाहो, तो आप इनकी जगह पर या तो आप पूजा वस्त्राकर को ले सकते हो, क्योंकि वो अभी के लिए बैटिंग में थोड़ा ऊपर आ जाती है, रन वगैरह बना देती है, या फिर आप इधर से रेणुका सिंह को ले सकते हो। दो ऑप्शन अगर आप पेस के साथ में जाना चाहो तो। बाकी मैं अभी के लिए तो रिस्क लेकर राधा यादव के साथ में ही जा रहा हूँ। और फाइनल टीम में आप देख ही लोगे जो कि Telegram Channel पर आएगी, तो मिस मत करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम को। कैप्टन वाइस कैप्टन की अब बात करें, कैप्टन है हमारे पास में दीप्ति शर्मा, वाइस कैप्टन है हमारे पास में इधर से शेफाली वर्मा, जो काफ़ी एक मैं बोल सकता हूँ कि safe captain vice captain combination है। इसी को अगर थोड़ा सा रिस्की बनाना चाहो तो वाइस कैप्टन अटापटू के साथ में आप जा सकते हो। तो ये तो रहेगी कुछ टीम। एंड ग्रैंड लीग में जैसा मैंने आपको बताया, राणा वीरा हो गई, राधा यादव हो गई, राजेश्वरी गायकवाड़, जेमिमा रोड्रिगेज, इन प्लेयर्स को ग्रैंड लीग में as a captain vice captain करना मत भूलना। तो ये तो रहेगी कुछ टीम्स एंड सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक भी नहीं किया हुआ है तो फटाफट से यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ एक और काम आप कर सकते हो, वो क्या है कि आप कर सकते हो Telegram Channel को ज्वाइन। जितने भी टीम्स है, अपडेट्स है, सब आपको वहां पर देखने को मिल जाएगी, तो फटाफट से जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।